इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि LIC Policy को आप कैसे रिवाइव कर सकते हैं और ऐसे पांच तरीके के बारे में हम बात करेंगे जिससे आप अपने LIC Policy को बहुत ही जल्दी और आसानी से आप रिवाइव कर पाएंगे। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सूरज और स्वागत करते हैं आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर इसी तरह बने रहिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें, क्योंकि हम यहाँ पर इसी तरह की वीडियोस हमेशा अपलोड करते रहता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं कि आप अपने LIC की पॉलिसी जब आपका लैप्स हो चुका है, अगर आप उसे रिवाइव करना चाहते हैं तो कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिससे आप LIC की पॉलिसी को आप रिवाइव कर सकते हैं। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जब आप LIC की पॉलिसी में प्रीमियम भरना बंद कर देते हैं तो इसके बाद से आपका पॉलिसी लैप्स हो जाता है। लैप्स कब से होता है? जब आप पॉलिसी में प्रीमियम भरना बंद कर देते हैं तब से। इसका मतलब है कि LIC की पॉलिसी में प्रीमियम को पेमेंट करने के लिए आपको ग्रेस पीरियड दिया जाता है। जब आपका yearly premium, half yearly premium, quarterly premium होता है तो इसमें आपको थर्टी डेज़ का ग्रेस पीरियड दिया जाता है। वहीं पर अगर आपका मंथली प्रीमियम है तो इसमें आपको पंद्रह दिन का ग्रेस पीरियड दिया जाता है। ग्रेस पीरियड से क्या होता है कि आपको ये समय मिलता है कि इस बीच में आप LIC के प्रीमियम का पेमेंट कर सकते हैं, जिसमें आपको किसी भी तरह के लेट फाइन या फिर कोई भी एक्स्ट्रा पैसा आपसे नहीं लिया जाएगा। इसके साथ ही साथ इस बीच में आपको पूरा पॉलिसी का जो भी बेनिफिट्स है, जैसे कि इंश्योरेंस की कवरेज, ये सारे बेनिफिट्स उस वक्त मिलता रहता है। वहीं पर जब आपका ये ग्रेस पीरियड ख़त्म हो जाता है तो इसके बाद से आपका पॉलिसी में लेट फी लगाया जाता है और ये लेट फी तब तक लगाया जाएगा जब तक आप पॉलिसी को रिवाइव नहीं करते या फिर प्रीमियम को आप नहीं पे करते हैं। वहीं पर LIC की पॉलिसी में आपका जो ड्यू डेट है, यानी कि FUP date, जो फर्स्ट अनपेड जो प्रीमियम का जो डेट है, उस डेट से छः महीने तक समय मिलता है, जिसमें आप बिना किसी कागज कार्रवाई के, बिना कोई हेल्थ रिपोर्ट सबमिट करके आपका LIC की पॉलिसी की जो भी प्रीमियम है आप उसे पे कर सकते हैं। यानी कि कोई भी रिवाइवल की जो प्रोसेस या फिर जो भी स्टेप्स है उसे नहीं फॉलो करना है। छः महीने के बीच में आप बस आप प्रीमियम जमा करते हो और उसका जो भी फाइन है ये जमा करके आप पॉलिसी को फिर से चालू कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही आपका सिक्स मंथ्स कंप्लीट हो जाता है वैसे ही आपका पॉलिसी में हेल्थ रिपोर्ट जमा करना पड़ता है और इसके साथ ही साथ आपका पॉलिसी में जितना भी प्रीमियम जमा है ये सारे प्रीमियम को उस वक्त लेट फाइन के साथ पे करना पड़ता है। इसका मतलब वही और टाइम है, इसी टाइम में आपका पॉलिसी को रिवाइवल देना पड़ता है। रिवाइवल हर आपका जो FUP जो डेट है उससे छः महीने के बाद रिवाइवल देना पड़ता है, जिसमें रिवाइवल के लिए पांच ऐसे तरीके हैं जिससे आप LIC Policy को आप रिवाइव कर सकते हैं। यहाँ पर हम सारे सारे तरीके के बारे में बात करेंगे और हम आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से कैसे आप अपने पॉलिसी को आप रिवाइव कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि सबसे पहला नंबर वन है कि ऑर्डिनरी रिवाइवल। ऑर्डिनरी रिवाइवल में क्या होता है कि आप जिस तरह से आपका पॉलिसी लैप्स हुआ है या फिर मान लीजिए आपने एक साल, दो साल, तीन साल आपने प्रीमियम नहीं जमा किया है, तो ये जो एक दो तीन साल में आपने जो भी प्रीमियम आपने ड्यू रखा है, ये सारे प्रीमियम को आप एक बार में जमा करते हैं और आपका पॉलिसी रिवाइव हो जाता है। जैसे कि जो भी प्रोसेस है एलआईसी की पॉलिसी की रिवाइवल करने के लिए कि आपका आईडी प्रूफ, इसके बाद जो रिवाइवल की फॉर्म है और आपका जो हेल्थ रिपोर्ट है, इसके साथ ही साथ जो रिवाइवल की जो कोटेशन है, ये सारे चीज़ें की ज़रूरत पड़ता है। उसके बाद आपका जो भी प्रीमियम आपका ड्यू है या फिर जितना आपका रिवाइवल अमाउंट है, ये सारे अमाउंट को उस वक्त वहाँ पर पे करना पड़ता है एलआईसी की ब्रांच ऑफिस में। तो ऑर्डिनरी जो रिवाइवल है ये बहुत ही सिंपल है, आसान है और कोई भी परेशानी नहीं है। बस आपका जो भी प्रीमियम होता है, ये सभी प्रीमियम को आप एक बार में वन टाइम में आप पेमेंट करते हैं और आपका पॉलिसी रिवाइव हो जाता है। ये सिंपल है और जितने भी लोग पॉलिसी को रिवाइव करते हैं ज़्यादातर ऑर्डिनरी revival के तरीके से ही पॉलिसी को रिवाइव करते हैं। तो आइए नंबर टू के तरीके के बारे में हम जानते हैं। नंबर टू है कि लोन कम REVIVAL, यानी कि अगर आप पॉलिसी के प्रीमियम या फिर जो REVIVAL की जो भी अमाउंट अगर आप उसे नहीं पे कर पा रहे हैं, इतना सारा पैसा आपके पास नहीं है, तो आप अपने पॉलिसी से लोन ले सकते हैं और लोन का जो भी पैसा है उस पैसा से आप अपने पॉलिसी को रिवाइव कर पाएंगे। इसमें क्या होता है कि सबसे पहले आपका पॉलिसी में तीन साल कंप्लीट होना चाहिए। जब तक आपका पॉलिसी में तीन साल कंप्लीट नहीं होगा या फिर आपका पॉलिसी में तीन साल पैसा अगर नहीं भरा है आपने, तो आपका पॉलिसी से आप लोन नहीं ले पाएंगे। तो अगर आपका पॉलिसी तीन साल कंप्लीट हो चुका है, यानी कि चार साल, पाँच साल, छः साल हो गया है और इसके बाद आपका पॉलिसी लैप्स हो चुका है और अभी आप उसे रिवाइव करना चाहते हैं, तो ऐसे में आप अपने पॉलिसी से लोन ले सकते हैं और लोन का पैसा जो है वो पैसा आपका REVIVAL में काटा जाएगा और बाकी जो भी लोन का अमाउंट बच जाएगा ये पैसा आप अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। इसमें क्या होता है कि आपका लोन कम REVIVAL है, इसमें आप अपने लोन का पैसा से पॉलिसी को रिवाइव करते हैं। आपको अपना पॉकेट से पैसा नहीं निकालना है, आपका पॉलिसी में जो भी लोन का पैसा मिलेगा उसी पैसा से आप पॉलिसी को रिवाइव कर सकते हैं। नंबर थ्री में हम बात करने वाले हैं सर्वाइवल बेनिफिट कम REVIVAL, यानी कि आपका पॉलिसी अगर मनी बैक है, जैसे कि एलआईसी के जो मनी बैक प्लान है इसमें पाँच साल के बाद बाद आपका twenty percent of sum assured का मनी बैक में दिया जाता है। तो अगर आपका मनी बैक पॉलिसी है और अगर आपका मनी बैक मिलना है, सर्वाइवल बेनिफिट्स मिलना है, तो इसमें जो सर्वाइवल की जो भी बेनिफिट्स है या फिर मनी बैक है, तो उस मनी बैक के पैसा से आप अपने पॉलिसी को रिवाइव कर सकते हैं। जैसे ही बिल्कुल लोन कम जो REVIVAL है वैसा ही सिस्टम है बिल्कुल इसमें भी। इसमें बस आपका जो मनी बैक का जो भी पैसा है ये पैसा आपको नहीं लेना है, उसी पैसा से जो भी आपका REVIVAL का अमाउंट होता है उसी REVIVAL का जो भी अमाउंट है ये अमाउंट आपका मनी बैक का पैसा से काट लिया जाएगा और आपका पॉलिसी को रिवाइव कर दिया जाएगा। और जो भी आपका रिमेनिंग जो अमाउंट बच जाएगा, जो भी सर्वाइवल का बेनिफिट है, ये पैसा आपका बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। मान लीजिए आपका एक मनी बैक का पॉलिसी है, आपको पचास हज़ार रुपये आपको मनी बैक में मिलना है और आपका पॉलिसी लैप्स है, तो ऐसे में आपका ये फिफ्टी थाउजेंड आपको नहीं मिल रहा है। तो अगर आप अपने पॉलिसी को रिवाइव करना चाहते हैं और आपका REVIVAL अमाउंट मान लीजिए थर्टी थाउजेंड है, तो अभी आप सर्वाइवल बेनिफिट जो कम रिवाइवल है, इसके मदद से आप पॉलिसी को रिवाइव कर सकते हैं और आपका जो भी मनी बैक का पैसा है उसे आप वापस आप ले सकते हैं। इसमें क्या होगा कि आपका फिफ्टी थाउजेंड का मनी बैक है तो उसमें थर्टी थाउजेंड आपका कट जाएगा रिवाइवल के लिए और बाकी जो ट्वेंटी थाउजेंड है ये आपका बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो इस तरह से जो भी आपका सर्वाइवल बेनिफिट है या फिर मनी बैक जो मिलना है तो ऐसे पॉलिसी को आप रिवाइव कर सकते हैं। इसमें भी आपका पॉकेट से पैसा नहीं निकालना है, एलआईसी से जो पैसा मिलना है उसी पैसा से पॉलिसी को रिवाइव करना है और जो पैसा बच जाएगा वही पैसा आप अपने बैंक अकाउंट में क्रेडिट करवा सकते हैं। नंबर फोर में क्या है कि instalment revival scheme. Instalment revival scheme में क्या होता है कि यानी कि जो भी आपका रिवाइवल का अमाउंट है, यानी कि मान लीजिए फिफ्टी थाउजेंड, सेवेंटी थाउजेंड आपका रिवाइवल का अमाउंट है, यानी कि पॉलिसी को फिर से अगर आप चालू करते हैं तो इतना सारा पैसा आपको वन टाइम एक बार में आपको पेमेंट करना है। लेकिन इस स्कीम में क्या होता है कि आपका जो भी रिवाइवल का अमाउंट है ये आपका इंस्टॉलमेंट में आपको पेमेंट करना होता है। यानी कि मान लीजिए आपको छः महीने में आपको ये जो अमाउंट है उसे आपको क्लियर करना है या फिर आपको बारह महीने में क्लियर करना है, ये डिपेंड करता है ये स्कीम के ऊपर कि आप किस तरह से पेमेंट कर रहे हैं या फिर स्कीम के अनुसार ही आपको पेमेंट करना पड़ता है। लेकिन इसमें क्या होता है कि आपका जो भी पैसा है अमाउंट, यानी कि जो भी रिवाइवल का अमाउंट है, इससे आप इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हैं। आपको एक बार में पेमेंट नहीं करना है। रिवाइवल की जो अमाउंट है सब आप ईएमआई में दे सकते हैं। तो इस तरीके से भी बहुत सारा लोग पेमेंट करते हैं और अपने पॉलिसी को रिवाइव करवा सकते हैं। नंबर फाइव में हम बात करने वाले हैं कि स्पेशल रिवाइवल जो कैंपेन है, इस तर, इस तरीके से भी आप अपने पॉलिसी को रिवाइव करवा सकते हैं। इसमें क्या होता है कि कुछ ऐसे ऑफर्स, कुछ ऐसे यहाँ पर कैंपेन स्टार्ट करते हैं एलआईसी और उस कैंपेन में आपको कुछ रिबेट दिया जाता है जिससे आप पॉलिसी को रिवाइव कर सकते हैं। मान लीजिए अगर आपका पॉलिसी का जो प्रीमियम है अगर एक लाख रुपये है या फिर एक लाख से नीचे है और इसमें जो भी आपका लेट फाइन आता है उसमें आपको ट्वेंटी परसेंट का Discount दिया जाएगा। वहीं पर अगर आपका एक लाख से तीन लाख के बीच में अगर आपका प्रीमियम है और इसमें इसमें जो भी आपका लेट फाइन आता है इसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट का आपको Discount दिया जाएगा। वहीं पर तीन लाख से ऊपर अगर अगर आपका प्रीमियम है तो इसमें आपको थर्टी परसेंट का आपको Discount दिया जाएगा, लेकिन मैक्सिमम आपको थ्री थाउजेंड का रिबेट दिया जाएगा। इससे ज़्यादा का आपको Discount नहीं मिलेगा, इससे ज़्यादा का आपको ऑफर नहीं मिलेगा। ये ज़्यादातर मार्च महीना में और ज़्यादातर सितंबर महीना में या फिर जनवरी महीना में ये कैंपेन को चालू किया जाता है। अगर आप इसका लाभ उठाना चाहते हैं या फिर आपका पॉलिसी लैप्स है उसे अगर आप रिवाइव करना चाहते हैं तो आपको मार्च महीना, सितंबर महीना में आपको ये कैंपेन का फ़ायदा उठाना चाहिए और उसी वक्त आपको पॉलिसी को रिवाइव करना चाहिए। और इसमें आपको वन टाइम में ही पेमेंट करना पड़ता है, बस आपका जो लेट फाइन है उसी में आपको कुछ परसेंटेज का Discount मिलता है, इससे ज़्यादा आपको कुछ भी यहाँ पर लाभ नहीं मिलेगा। लेकिन अगर हम बात करें कि जो लोन कम रिवाइवल या फिर सर्वाइवल बेनिफिट जो कम रिवाइवल है, इसमें आपको पैसा नहीं देना पड़ता है। एलआईसी की पॉलिसी में जो भी पैसा है लोन में या फिर आपका सर्वाइवल बेनिफिट में, उस पैसा से रिवाइवल का पैसा कट जाएगा और वहाँ से आपका पॉलिसी को रिवाइव कर दिया जाएगा। पॉलिसी को रिवाइव करने के लिए मैक्सिमम पाँच साल तक समय दिया जाता है आपका एफईपी के डेट के बाद से, यानी कि फर्स्ट अनपेड प्रीमियम जो होता है उस डेट से आपको पाँच साल का समय मिलता है। इस पाँच साल के बीच में आप पॉलिसी को रिवाइव कर सकते हैं। अगर ये पाँच साल कंप्लीट हो गया और इसके बाद भी अगर आप पॉलिसी को रिवाइव नहीं करते हैं तो आपका पॉलिसी फ्यूचर में कभी भी रिवाइव नहीं होगा और उसका जो भी पैसा है उसे आप निकाल नहीं पाएंगे। क्योंकि अगर आपने तीन साल पेमेंट नहीं किया है या फिर अगर आप दो साल पेमेंट नहीं किया है एलआईसी की पॉलिसी में, तो उन पैसों को आप नहीं निकाल पाएंगे। इसलिए मिनिमम आपको तीन साल पेमेंट करना होता है और पाँच साल के अंदर आपका पॉलिसी को रिवाइव करना है, वरना आप अपने पॉलिसी को फिर से नहीं रिवाइव कर पाएंगे। एलआईसी की पॉलिसी को आप कैसे रिवाइव कर सकते हैं इस बारे में ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोस में बात की है। आप उन वीडियोस को देखें और अच्छे से समझें कि आप कैसे उन पॉलिसी को रिवाइव कर सकते हैं, कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ता है। इसके अलावा आप अपने एलआईसी एजेंट से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उनको पूरी डिटेल में आप पूछ सकते हैं कि क्या करना है और कौन सा प्रोसेस को फॉलो करना है। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी तरह हमारे साथ बने रहिए। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।